सनी देवल इस समय पल-पल दिल के पास के निर्देशन में व्यस्त है यह फिल्म उनके लिए बहुत आहम है क्योंकि उनके बेटे करंड देवल इस फिल्म के जरिये बॉलिवुड में अपनी शुरुवार करने जा रहे है उर्वशी रोटेला ने सनी देवल के साथ सिंग साप दे ग्रेट के जरिये अपना केरियर शुरु किया था चर्चा है कि सनी ने पल-पल दिल के पास में करंड के हिरोईन बनने का ओफर उर्वशी को ही दिया था लेकिन उन्होंने यह फिल्म ठुकरा दी उर्वशी अपनी पहली फिल्म में सनी के साथ रोमांस कर चुकी थी वे नहीं चाती कि सनी के बेटे करंड के साथ भी रोमांस करें लिहाजा उन्होंने फिल्म को करने से मना कर दिया दूसरी और कुछ लोगों का कहना है कि सनी ने उर्वशी के नाम पर विचार किया था लेकिन बाद में उन्होंने नया चेहरा लेना पसंद किया